जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Super Study यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल भर्ती 2020 ऑनलाइन फॉर्म आपने अगर भर दिया है तो भी इस वीडियो को पूरा देखिएगा, अगर नहीं भरा है तो भी इस वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों, फॉर्म भरने को लेकर काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो है एसएससी के द्वारा जो है जो निर्देश दिए गए उस अकॉर्डिंग जो है वहाँ पर वेबसाइट काम नहीं कर रही है। जैसे मैं आप लोगों को बताऊँ कि अगर आपने 2018 में इसका रजिस्ट्रेशन करवाया था, उस समय आपने जो फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड की थी, ठीक है, वहीं अगर हम बात करें तो अभी के जो वर्तमान की अगर नोटिफिकेशन की बात करें तो उन्होंने बोला है कि अभी आपका तीन महीने पुराना फ़ोटो चाहिए और फ़ोटो आपने कब खींचा था उसकी डेट भी उस फ़ोटो पर मेंशन होना चाहिए। ये दो चीज़ें नोटिफिकेशन में उन्होंने कहा है। लेकिन अगर यहाँ पर अगर बात करें तो लगभग लाखों ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने पहले एसएससी में रजिस्ट्रेशन करवाया है, जैसे SSC GD, SSC CPO, SSC CHSL, ठीक है, ये सभी एग्जामों के लिए जो है उन्होंने पहले रजिस्ट्रेशन करवा के जो है फॉर्म भी इनका पहले फिल किया है। उनमें से आप भी एक होगे, कमेंट जरूर करिएगा। अब यहाँ पर प्रॉब्लम ये आ रही है कि जिस प्रकार से एसएससी ने बोला था कि फॉर्म में जो है आपका फ़ोटो जो है तीन महीने पुराना चाहिए, अब जिन्होंने फॉर्म फिल कर दिया उनके साथ तो प्रॉब्लम आ ही रही है, लेकिन यहाँ पर अगर बात करें तो जिन्होंने फॉर्म फिल नहीं किया है उनके साथ भी प्रॉब्लम आ रही है। जिन्होंने रजिस्ट्रेशन करवा लिया है पहले, उनको जो है यहाँ पर फोटो को जो मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन होता है वो यहाँ पर नहीं हो रहा है, वहाँ पर कुछ मैसेज लिखा आ रहा है, ठीक है। तो इस पूरा प्रोसेस को समझेंगे, इसमें लाखों जो फॉर्म है वो रिजेक्ट होने के चांसेस यहाँ पर बनते हैं। अब यहाँ पर बात आती है कि नोटिफिकेशन में क्या कुछ बातें यहाँ पर बोली गई है। पर मैं आ गया हूँ एसएससी की ऑफिशियली साइट पर, और यहाँ पर अगर आप लॉगिन और पासवर्ड डालकर इसमें एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर लॉगिन हो जाते हैं तो उसके सामने आपके सामने जो है इस प्रकार का पेज आपके सामने आता है। अब यहाँ पर आप कोशिश करते हैं कि मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन हो जाए, जिससे मैं अपना फ़ोटो चेंज कर सकूँ, जो न्यू फ़ोटो है वो यहाँ पर मैं ऐड कर सकूँ। तो यहाँ पर काफ़ी सारे लोग इसको ट्राई कर रहे हैं। जैसे मैं अभी यहाँ पर ट्राई करूँगा, मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन पर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा तो यहाँ पर जो एक पेज आता है जिसमें यहाँ पर जो एक मैसेज लिखा आता है, जो कि वहाँ पर बोलता है कि आपने जो है ऑलरेडी जो है इसके लिए अप्लाई कर चुके हो, यहाँ पर आपको जो है मॉडिफाई करने का ऑप्शन नहीं मिल सकता। तो यहाँ पर लाखों जो जितने भी छात्र ने अप्लाई कर दिया है वो तो प्रॉब्लम में आ ही रहे हैं, लेकिन साथ ही जो है जिन्होंने अप्लाई नहीं किया है अभी तक उनके साथ भी यही प्रॉब्लम आ रही है कि since you have already applied you can not modify your registration number is, इस टाइप से जो है मैसेज यहाँ पर लिखा आ रहा है। अब यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है कि एसएससी का नोटिफिकेशन अगर आप अच्छे से पढ़ते हो तो वहाँ पर आप लोगों को जो है ऐसा कहीं भी जो है कि नहीं लिखा होगा कि आपका इस वजह से जो है फॉर्म रिजेक्ट होगा, क्योंकि यहाँ पर एसएससी को अपनी गलतियों को सुधारना चाहिए और यहाँ पर जो फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं या फिर कर चुके हैं उनको जो है यहाँ पर एक मौका देना चाहिए कि वो अपने रजिस्ट्रेशन को मॉडिफाई करके फ़ोटो को जो है यहाँ पर ऐड कर सकें। अब यहाँ पर आप लोगों को मैं बता दूँ, फॉर्म रिजेक्ट अगर एसएससी करती है तो ये एसएससी की गलती होगी, यहाँ पर बच्चों की कोई गलती नहीं होगी। दूसरी चीज़ यहाँ पर आप लोगों को मैं बता दूँ, एसएससी की ईमेल आईडी और आरटीआई के तहत जो आप ज़रूर उनसे सवाल ये पूछें और ये ऑप्शन जो है ओपन होने के लिए जो है वहाँ पर रिक्वेस्ट करें। एसएससी की मेल आईडी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, वहाँ पर जाके जो है ये मैसेज आप ज़रूर लिखें कि किसी भी छात्रों को जो है आप फॉर्म या फिर रजिस्ट्रेशन मॉडिफाई करने का एक मौका दिया जाए, इसमें छात्र की कोई गलती नहीं है। तो ये जानकारी आप लोगों को मैं देनी थी कि आपको मेल करना होगा या फिर आरटीआई लगानी होगी। इसी वजह से, क्योंकि फॉर्म रिजेक्ट एसएससी करती है तो यहाँ पर गलती हमारी नहीं होगी, सिर्फ एसएससी की गलती यहाँ पर होने वाली है, क्योंकि नोटिफिकेशन में ऐसा कुछ नहीं कहा गया है। तो ये चीज़ आप लोगों को याद रखनी है, घबराने की आवश्यकता नहीं है, गलती एसएससी की है, इसमें जो है हमारे फॉर्म रिजेक्ट होने के जो है कम चांसेस बनते हैं। तो जिनको फॉर्म रिजेक्ट का डर है वो मेल करे एसएससी के ऑफिशियली जो मेल आईडी है उस पर, और आरटीआई के माध्यम से भी सवाल पूछे। ठीक है, ये जानकारी आप लोगों को देनी थी। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।